क्या आप भी अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं और आपके पास मार्कशीट नंबर या सर्टिफिकेट नंबर मांगा जा रहा है और वो नहीं है? तो ऐसा अगर आपके साथ भी हो रहा है तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इसमें हम पूरा प्रोसेस देखेंगे। आप अपने ही मोबाइल फ़ोन में अपना ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आ गया है 2018 से 20 के बैच का और 2019 से 20 जो एक साल के ट्रेड थे उनका फाइनल जो कंसोलिडेटेड मार्कशीट होती है ओवरऑल एंड जो सर्टिफिकेट होता है वो आप ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्वागत है आप सभी का Tech Study चैनल पर। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी यूजफुल वीडियोज़ आपको डेली बेसिस पर इस चैनल पर पढ़ाई से रिलेटेड और अपडेट से रिलेटेड मिलती रहेगी। तो हमें कहाँ चलना है, ट्रेनी प्रोफाइल में। तो यहाँ पे हम चलते हैं ट्रेनी प्रोफाइल में और यहाँ पे जो डिटेल्स मांगी जा रही हैं आप देखिए, रजिस्ट्रेशन नंबर है आपका, फादर या गार्जियन नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, इंटर इमेज टेक्स्ट, ये चार इन्फॉर्मेशन आपको इंटर करनी है। सब में ध्यान दीजिएगा, आप अगर थोड़ी सी भी मिस्टेक करते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर में, कैपिटल आर आपको रिप्लेस करना है डबल जीरो की जगह पे। फादर या गार्जियन नेम आपका जैसा आपके एडमिट कार्ड में है एकदम सेम टू सेम वैसा ही आपको एंटर करना है। डेट ऑफ बर्थ का फॉर्मेट यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको अगर इंटर करना तो आप इंटर भी कर सकते हैं कीबोर्ड से। डी डी यानी डेट का रहेगा, मंथ का जो होगा वो आपका अल्फ़ाबेटिकल तीन कैरेक्टर होगा स्टार्टिंग का, जैसे अप्रैल है तो ए पी आर, then आपको ईयर इंटर करना, उसके बाद इमेज टेक्स्ट इंटर करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे डिटेल्स इंटर कर लेता हूँ जो हमको डाउनलोड करना है वो। इस तरह से हमने यहाँ पे डिटेल्स इंटर कर ली हैं। अभी आपको क्या करना है, सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए इस तरह से प्रोफाइल ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ प्रोफाइल में आपको एक चीज़ ध्यान दीजिए, आप अपना name, date of birth, father name, mother name, mobile number, email ID and photo, ये ज़रूर वेरीफाई कर लीजिए। अगर इसमें कोई भी मिस्टेक है तो आप यहाँ कंप्लेंट टूल से जाके ग्रीवेंस रेज कर सकते हैं अपनी, या मेल आईडी या मोबाइल नंबर आपका अगर अपडेट तो वो भी आप इस पर अपडेट कर सकते हो। कैसे करना उस पर एक डिटेल वीडियो दो से तीन मिनट का बनेगा, मैं बना दूंगा। ये चेक कर लेने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे एक वर्षीय ट्रेड है, तो यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है, मार्कशीट, ये हॉल टिकट जहाँ से आप लोगों ने हॉल टिकट डाउनलोड किए थे, ये है आपका सर्टिफिकेट का पोर्शन। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी एक कंसोलिडेटेड मार्कशीट डाउनलोड कर लेनी है। ठीक, जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे जो आपका एक आइकन दिख रहा है, यहाँ पे आपकी मार्कशीट क्या होगी देखिए डाउनलोड होके आपके सामने आ जाएगी। इस तरह से कुछ आपकी एक मार्कशीट होगी। इसमें देखिए आपका सिग्नेचर एंड क्यूआर कोड, वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, वो आप देख सकते हैं ईजिली। एंड uh, जो परसेंटेज है आपका आप वो ईजिली कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे आपके 593 मार्क्स हैं तो आप 593 को डायरेक्ट, एक सिंपल तरीका अगर हम देखें 593 को आप 7 से डिवाइड कर दीजिए, वही आपका परसेंटेज होगा। तो यहाँ पे हम उस कन्वेंशनल फार्मूले पे नहीं जाएंगे। एंड यहाँ पे आप देखेंगे वेल्डर ट्रेड है, तो यहाँ पे N S Q F four लिखा हुआ है जो कि आपका लेवल होता है। अगर आपका दो वर्षीय कोई ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन है कुछ, तो वहाँ पे आपका N S Q F five लिखा हुआ आपको मिलेगा।
मार्कशीट के बाद हम कहाँ चलते हैं, सर्टिफिकेट को कैसे, फिर से हम इसी पेज पे आ चुके हैं। अभी आपको क्या करना है, प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करना है। प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका एक सर्टिफिकेट डाउनलोड होके आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ आपको कुछ चीज़ें दिख रही होंगी जो आपको लग रहा होगा ऐसी क्यों है। जैसा सबसे पहला यहाँ पे क्या है, आपको एक दिख रहा होगा क्वेश्चन मार्क जो कि येलो कलर का है। तो ये इसलिए है क्योंकि ये जो सिग्नेचर है ये वेरीफाइड नहीं है। तो इस सिग्नेचर को आपको वेरीफाई करने के लिए क्या करना होगा, तो यहाँ पे जो आपका देख रहे होंगे येलो कलर का आपको एक क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, ये ऐसे ग्रीन कलर का एक टिक होता है जब ये वेरीफाई हो जाता है, तो उसको आप वेरीफाई कर सकते हैं। एडोब से वो वेरीफाई हो जाता है कंप्यूटर पे। पहले मोबाइल पे भी एक ऐप आता था जिससे वेरीफाई हो जाता था, बट I think अभी वो काम नहीं कर रहा है। तो वो कैसे वेरीफाई करना, अगर आपको उसकी जानकारी चाहिए तो उस पर भी हम एक सेपरेट वीडियो बना देंगे। वेरीफाई करके आप उसको प्रिंट करके सेव करके एज ए पीडीएफ रख सकते हैं, तो ऑलवेज जो है वो ग्रीन टिक वाला आपके पास रहेगा। साथ ही एक बहुत अच्छी चीज़ आपको दिख रही होगी, ये यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ front cut from the line use as pocket NTC back, ये आपका है। इसको आप ऐसा कट करके लेमिनेशन करा के जैसे आप ड्राइविंग लाइसेंस या कोई चीज़ रखते हैं, इसी तरह आप एक पॉकेट एनटीसी अपने पॉकेट में या वॉलेट में हमेशा रख के चल सकते हैं। ये आपका एक पॉकेट NTC certificate होगा। एंड ऊपर का जो सर्टिफिकेट वो आपका मेन सर्टिफिकेट है, नीचे आपका एक अलग सेगमेंट दिया हुआ है। तो I hope इस वीडियो से आप मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों डाउनलोड कर पाएंगे। दोनों डाउनलोड करने के बाद आपको देखिए सर्टिफिकेट नंबर ऊपर ही मिल जाता है, मार्कशीट नंबर भी आपको मिल जाता है। तो आप इजीली अपना जो भी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, अप्रेंटिस का है या एनसीएल जो आया था उसमें है कोल फील्ड में, या अगर कोई जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। इस चैनल पर भी आपको जॉब से रिलेटेड, अप्रेंटिसशिप से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज़ हैं जिनको देख के आप देख सकते हैं कहाँ पे कितनी वैकेंसीज और कहाँ आपको अप्लाई करना है, क्या आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो I hope आप सभी वो चीज़ करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अपना कोर्स पूरा होने के बाद कुछ ना कुछ आप अपनी लाइफ में बहुत ही अच्छा करेंगे। Best of luck and thank you.